हे एवरीवन, मैं हूं जेसन रवि, सत्य और गरीबों की आवाज, और Summary Of Cinema में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए review करने वाले हैं ayushmann khurrana की फिल्म an action hero, जो हाल ही में थिएटर्स में रिलीज हुई है। An action hero original content movie है, यानी कॉपी, एडेप्टेशन और रीमेक नहीं है, जो कि अच्छा संकेत है। कहानी film actor Manav played by Ayushmann Khurrana की है, जो अपनी नई फिल्म की शूटिंग करने हरियाणा आते हैं। हरियाणा जहां अभिनेता से ज्यादा नेता फेमस होते हैं। कहानी में एक ऐसे ही नेता भूरा सोलंकी प्लेड बाय jaideep ahlawat की एंट्री होती है, जो कि आयुष्मान की जान के पीछे पड़ जाते हैं। उनके हिसाब से उनके छोटे भाई विकी को आयुष्मान ने मारा है, जो कि फिल्म सेट पर उससे मिलने आया था। हम ये देखते हैं कि फिल्म सेट पर वाकई विकी आयुष्मान से मिलने के लिए आया था और आयुष्मान के पास टाइम नहीं होता विकी के लिए। गुस्से में जब विकी आयुष्मान को कन्फ्रंट करता है तो वो विकी को धक्का दे देता है, जिससे विकी के सर पे चोट लग जाती है और वो मर जाता है। आयुष्मान घबरा के वहां से सीधा यू के भाग जाता है सोच विचार करने के लिए, और पुलिस और प्रेस को ये बात पता चल जाती है।
हमारा यूथ आइकन दो हज़ार उन्नीस कहां है?
यहाँ विकी के नेता भाई भूरा अब अपने घर, मोहल्ले, प्रदेश को वचन देके निकलता है कि इस एक्टर मानव को मैं मार के ही वापस आऊंगा। पर क्या भूरा फिल्मी action hero को लंदन में मार पाएगा, या क्या ayushmann khurrana कानून के शिकंजे में आ जाएगा? क्या होने वाला है जानने के लिए आपको थिएटर जाना होगा। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, हमारा चैनल आज तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, लाइक और बेल नहीं भी दबाएंगे तो चलेगा। कमिंग बैक, तो अगर कैरेक्टर की बात की जाए तो ayushmann khurrana ने मानव की भूमिका बहुत अच्छे से निभाई है। पहली बार वो एक सॉलिड एक्शन करते हुए देखे गए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे वो वाकई action hero नहीं लगे, कुछ मिसिंग था। jaideep ahlawat एज भूरा की प्रेजेंस गजब है। ये लंबी रेस के घोड़े हैं, आंखें बोलती हैं इस बंदे की, बेहतरीन काम किया है, उनके आते ही फिल्म उठ जाती है। रिमेनिंग ऑल कास्ट ने भी अच्छा सपोर्ट किया है फिल्म को। स्पेशल अपीयरेंस में अक्षय कुमार और मलाइका अरोरा हैं। Akshay is always a pleasure, specially when he does cameo roles. Malaika Arora का गाना धुन में ग्रेट नहीं है, पर सीन वाइज अच्छा सिचुएटेड है। और नोरा फतेही एंड क्रेडिट्स में आके अपने गाने में आपको खुश कर देंगी। फिल्म के सेकेंड हाफ में एक और ट्रैक है which is quite interesting, जो हम आपको नहीं बताएंगे क्योंकि वो फिल्म के रेजोल्यूशन और क्लाइमैक्स को रिवील करता है। फिल्म के स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स काफी इंटरेस्टिंग लिखे हैं नीरज यादव ने, गुड जॉब है।
याद आ रही थी तेरी।
अबे साले सुबह मिले तो थे।
सुबह का तो सारा टाइम जान पहचान में निकल गया ना।
फिल्म का स्टोरी और डायरेक्शन किया है डेब्यूटेंट डायरेक्टर anirudh iyer ने। Anirudh definitely knows the craft of film making. Narrative style ऐसा रखा है कि ऑडियंस का इंटरेस्ट बना रहे। टाइट फिल्म शूट की है, टैलेंटेड है और ब्राइट फ्यूचर है इनका। फिल्म को पैशन के साथ प्रोड्यूस किया है anand l rai की कलर येलो फिल्म्स ने टी सीरीज के साथ। ओवरऑल मेकर्स ने फिल्म थोड़ी अलग बनाने की कोशिश की है, but after some time story line moves on a single point, जहां आयुष्मान अपने आप को बचाने में लगे हुए रहते हैं। ऑडियंस के मन में ये सवाल भी उठता है कि if he is innocent तो क्यों आयुष्मान बचने के लिए लंदन भाग गए हैं। मगर हमारा मानना यह है कि मेकर ऐसा करते तो फिल्म कुछ ही पन्नों में सिमट के रह जाती।
इतना लॉजिकल सोचने लगते तो शायद ये फिल्म नहीं बनती। फिल्म अगर एंटरटेनिंग है तो फॉरगिवन है, क्योंकि इस फिल्म में पैसा वसूल है। सो वेल फ्रेंड्स, ये था फिल्म action hero का review आपके लिए। कैसा लगा आपको ये कमेंट्स में बताना। अच्छा लगा हो तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल स्मैश करना। और नहीं करने का मूड हो तो गरीबों को इलेवन बनाना यानी ग्यारह केले अपनी तरफ से खिला देना। review को ayushmann khurrana के फैंस और हरियाणवी दोस्तों के साथ शेयर करना। फिलहाल के लिए मैं जेसन रवि विदा लेता हूं। Thank you and God bless you.